सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें खरगोन अगरपाली का प्रससन ने कोरोना आपदा में लगे स्वास्त कर्मी और पुलिस कर्मियों के कोरोना पाजेटी होने की चिंता में फुल बॉडी सैनिटाइजर सिस्टम तयार किया है कोरोना संकमन के प्रभाव को रोखने के लिए सैंसर यूपत सिस्टम से लोगों की फुल बॉडी सैनिटाइज हो रही है खरगोन जीले को हाट इसपाट गोशित किया गया है चीले में 14 कोरोना पाइटी मामले सामने आये है जीन में से दो की मोत हो चुकी है परसासन लागडाउन का कड़ी से पालन कराने के साथ अब आपदा में लगे लोगों की शुरुकसा के लिए हर कदम उठा रहा है नगरपलीका के सामने सड़क पर लगाये गए इस फूल बाडी सेंट आजय सिस्टम ने दियूटी पर तेना धहर वेकती अपने 2 पहिया वहाण सहीत निकल रहा है वही कार चलक अपने 4 पहिया वहाण से उतर कर इस सिस्टम से गुजर रहा है नगरपलीका द्वारा इस सिस्टम लगाने की तैयारी कर रहा हम जोनों का भी मानना है कि कोरोना के बढ़ते संक्रावन को रोखने के लिए नगरपालिका का यह कदम सरानी है नगरपालिका के साथ पुलीस वाले असपताल वाले और बोजन वितरन के लिए जितते भी करमचारी यहां लगे हुए यहां से से जोपी जाएं वह वापस और वापस आने पर इस रिस मसीन किस तरह से अटमेटिक काम करती है यह इसमें का सेंसर लगा हुआ है इसमें अदर जहने से अपने आप मोटर चालो हो जाती प्रचावी और अपने अप सेनिटाइडी हो जाता है तो हमारा ज्वारा यहां पे जब जब भोजन की उपलब्द कराने के लिए निकलना रहता है तो हम सने फोके जाते हैं और हम चाहते हैं नगर पाली का इसा जो भी कार रही है वो करते रहे क्योंकि शार के अंदर जो प्रस्तिर्या बनती है उससे आसानी होगी इस बीमारी से लणने के लिए आप हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना